जब हम लोग लौट के आए तो जो प्लेटफॉर्म उन्होंने इरेक्ट किया, जो जिस पर बाद में प्रतिमा लगेगी मंडल जी की, उस प्लेटफॉर्म को वहाँ के जो म्यूनसिपल अधिकारियों ने बुलडोज़र से तोड़ दिया। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी जो है लोगों में एक सिर्फ एक सिंबलिज्म की राजनीति की है। जब ओबीसी प्रधानमंत्री स्वयं को बोले तो ओबीसी का खटिया खड़ा हो गया। जो व्यापारी वर्ग है, जीएसटी को लेकर जो उनकी दुर्दशा हो रही है, उनसे आप बात करें जाके। उसके बाद जो प्रोफेसर्स हैं उनको अभी जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में अपॉइंटमेंट चल रहा है उसमें किस तरह से रोस्टर की अवहेलना हो रही है, किस तरह से दस-दस साल पढ़ाने वाले लोगों को निकाला जा रहा है। तो ऐसी स्थिति है, भारतीय जनता पार्टी की सच्चाई लोगों के सामने आ चुकी है।
मेरे साथ सोशल जस्टिस के पुरोधा, सोशल जस्टिस को अमली जामा पहनाने वाले बीपी मंडल साहब की लेगेसी को आगे बढ़ा रहे डॉक्टर सूरज मंडल हैं, जो देश भर में बहुजन आंदोलन, सोशल जस्टिस को लेकर लगातार यात्रा भी करते हैं और अभी हाल ही में ये गुंटूर से आए हैं, जो कि दक्षिण भारत का एक गढ़ है। और लगातार इनसे पता चला, वीडियो भी आप देख रहे होंगे जो विंडो में, किस तरह से दक्षिण भारत में, खासकर आंध्रा में, तमिलनाडु में, तमिलनाडु तो पेरियार की धरती है ही, तेलंगाना और आंध्रा में जो है वो वो सोशल जस्टिस की लड़ाई जो है वो तेज हो रही है। आ, बहुत बड़ा एक कार्यक्रम था जहां बीपी मंडल साहब की मूर्ति लगाई गई, फुले साहब की मूर्ति थी, अंबेडकर साहब की मूर्ति पर इन लोगों ने माल्यार्पण भी किया। तो कैसे बदल रहा है पूरा समाज और क्या 2024 की लड़ाई मंडल वर्सेस कमंडल की है, इसी को समझेंगे। सर प्रोफेसर हैं, हिंदू दिल्ली दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाते भी हैं। सर, कैसा था कार्यक्रम? और दक्षिण भारत में तमिलनाडु को लेकर कहा जा रहा था कि और जगह सोशल जस्टिस नहीं पहुंचा, लेकिन आप जो गए गुंटूर, तो कैसा अनुभव रहा?
आपको पता होगा shambhu जी, आंध्र प्रदेश एक बहुत ही संवेदनशील राज्य है। वहाँ सारे आंदोलन, ये, ये यकीन मानिए कि नक्सलबारी आंदोलन भी जो है वो उसका भी वो गढ़ रहा है। वहाँ जो आर्थिक मुद्दे जो हैं और सामाजिक सरोकार जो है लोगों के रग रग में बसा हुआ है। और जिस जगह पर मुझे निमंत्रण मिला था और मंडल जी की जो वहाँ प्रतिमा लगाई जानी है अभी, जिसका शिलान्यास हो रहा था, उस सड़क पे आ, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर साहब का एक विशाल प्रतिमा पहले से है, महात्मा फूले का प्रतिमा है, और उसी क्रम में उसी एक तरह से एक लेगेसी को आगे बढ़ाते हुए श्रृंखला में मंडल जी की प्रतिमा का, का नहीं लगाया जाना है, अभी शिलान्यास हुआ है।
हाँ, उसी श्रृंखला में हुआ है, शिलान्यास हुआ है
और उसके लिए जो लोगों में उत्साह था, भीड़ थी, और जिस तरह से वहाँ पर एक बड़े जुलूस के साथ उसका जो आगाज़ किया गया, और पूरे शहर में जिस तरह से होर्डिंग्स लगे हुए थे और जिस तरह से पोस्टर्स लगे हुए थे, और वहाँ के लोग, ख़ास तौर से मैं नाम लेना चाहूँगा, डॉक्टर आला वेंकटेश्वरलू हैं, जिनको एक तरह से महात्मा फूले लोग कहते हैं वहाँ के, बहुत ही
वहाँ के, दक्षिण के, मतलब आंध्रा के।
आंध्रा और गुंटूर इलाके के, विजयवाड़ा के, उस तरह से उनके प्रति बहुत श्रद्धा भाव है लोगों में। जना कृष्णमूर्ति एमएलसी हैं और वाईएसआर पार्टी के वो जो बैकवर्ड क्लासेस सेल के अध्यक्ष भी हैं, और भी कई लोग हैं वहाँ। सुचरिता मैम हैं, फॉर्मर मिनिस्टर हैं, तीन बार विधायक हैं, दलित नेत्री हैं, और वो सब शामिल थे उस कार्यक्रम में।
मुख्यमंत्री ने भी इस कार्यक्रम में इंटरवीन किया, कुछ विवाद भी हुआ था इसको लेकर।
विवाद ये हुआ shambhu जी कि जब हम लोग लौट के आए तो जो प्लेटफॉर्म उन्होंने इरेक्ट किया, जो जिस पर बाद में प्रतिमा लगेगी मंडल जी की, उस प्लेटफॉर्म को वहाँ के जो म्युनिसिपल अधिकारियों ने बुलडोज़र से तोड़ दिया। और ये मेरी समझ में ये इस बात के प्रति एक रिएक्शन था, या रिएक्शनरी जो अफसर्स होते हैं, कि जिस उत्साह के साथ जो बैकवर्ड क्लास कम्युनिटी अपने आप को, और बहुजन समाज, सिर्फ वहाँ बैकवर्ड क्लासेस नहीं था, वहाँ दलित समाज, अल्पसंख्यक और जो बैकवर्ड क्लास के लोग और कुछ जो ट्राइबल इलाके भी हैं वहाँ के भी लोग थे, तो उसके प्रति शायद एक रिएक्शन होगा और उसको बताने के लिए कि हमें ये पसंद नहीं आया, जबकि छः महीने पहले से अनुमति ली गई है और सारा कुछ एक व्यवस्थित ढंग से चल रहा था, तो उसको तोड़ा गया, जिसका एकदम से रिएक्शन पूरे आंध्र प्रदेश में हुआ और जिस जगह जगह पर प्रदर्शन होने लगे, कई लोग गिरफ्तार भी हुए। और इस बात, यह जब बात मुख्यमंत्री तक पहुंची तो उन्होंने संभवतः अपने पार्टी के जनरल सेक्रेटरी को तुरंत आदेश दिया और कल उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जहां उन्होंने यह स्वीकार किया कि अगर बैकवर्ड क्लासेस के भावना को ठेस लगती है, लगी है तो माफ़ी मांगते हैं और मंडल जी की जो प्रतिमा है वो सरकारी और आधिकारिक तौर पर लगाई जाएगी और सिर्फ गुंटूर में नहीं, जो वहाँ जो राजधानी है वहाँ भी लगाई जाएगी।
ये मुख्यमंत्री ने कहा है,
ये उनकी पार्टी की तरफ से आया है, बयान आया है।
आया है बयान है।
तो ये एक, मैं समझता हूँ, एक जागरूकता फैल रही है। ये उत्तर से और दक्षिण से आप कंपेयर कीजिएगा, चूँकि हमारे हालांकि गुंटूर तमिलनाडु के उत्तर में है, लेकिन नॉर्थ बिहार के तो दक्षिण में ही है, नॉर्थ इंडिया के दक्षिण में है। तो वहाँ जो स्थिति है वो बहुत ही संवेदनशील है, लोग जागरूक हैं। रेलवे के, बीएसएनएल के, टीचर्स एसोसिएशन के, यूनिवर्सिटी कम्युनिटी के, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के जो बैकवर्ड क्लास बहुजन समाज के लोग थे, सभी लोग आए थे मिलने।
कैसे देख रहे हैं आप जिस तरह की, जैसे अभी हेमंत सोरेन ने ओबीसी को रिजर्वेशन सत्ताईस परसेंट कर दिया है। तमिलनाडु में जिस तरह से स्टालिन सोशल जस्टिस की लड़ाई को आगे बढ़ा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के खिलाफ वो उतर भी रहे हैं। बिहार में जिस तरह से नीतीश कुमार और आरजेडी का गठबंधन हुआ है, तो क्या लग रहा है 2024 आते आते अब जिस तरह से सोशल मीडिया पर नेता भले चुप हों, लेकिन S C S T O B C minority के अधिकारी, कर्मचारी, आम लोग, युवा जिस तरह से बोल रहे हैं, क्या अब समय आ गया है कि 2024 में मंडल वर्सेस कमंडल की लड़ाई होगी, सोशल जस्टिस की लड़ाई होगी?
मैं समझता हूँ बिल्कुल होगी। इसका एक उदाहरण आप देखे देखे होंगे, ईडब्ल्यूएस की जो सुनवाई हो रही थी सुप्रीम कोर्ट में, ये बहुत ही स्टार्क डिफरेंस जो 1990 में सुनवाई हुई थी जब राम जेठमलानी साहब रिप्रेजेंट कर रहे थे गवर्नमेंट ऑफ बिहार को मंडल कमीशन के पक्ष में, और इस बार ईडब्ल्यूएस के विरोध में जो बहुजन समाज के वकील जस्टिस ईश्वरैया जैसे लोग और कई सारे लोग और दिलीप विल्सन साहब थे, दिलीप मंडल साहब, लोग सभी जो सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं और सबको पल पल की खबर थी।
विल्सन थे।
आपको आश्चर्य होगा कि गुंटूर में लोगों को प्रोसीडिंग्स की एक एक जानकारी थी कि वहाँ कौन क्या बोला, और यही जानकारी थोड़ी बहुत मैं समझता हूँ जो बिहार और उत्तर प्रदेश में भी जो लोग हैं उनको भी जो सामाजिक सरोकार रखते हैं उनको थी। तो ये एक फ़र्क पड़ रहा है और ये फ़र्क पड़ेगा। ये ईवीएम का भले जितना तमाशा कर लें, लेकिन जब जा, पूरी जमात, पूरा एक वर्ग एक तरफ हो जाएगा जो बहुसंख्यक है, पचासी प्रतिशत है, तो कोई ईवीएम वगैरह काम नहीं करेगा। उसके बाद शासन जो है बहुजन समाज की ही आएगी।
क्या लग रहा है सर कि राजनीतिक रूप से आप भी बिहार से हैं और नीतीश कुमार ने जिस तरह से अब कहा है कि जो 2014 में आए हैं वो 2024 में नहीं आएंगे, और आरजेडी, जेडीयू, डीएमके तमाम लोग कोशिश कर रहे हैं, अखिलेश यादव हैं, तो तमाम दल तो हैं कोशिश करें। क्या लग रहा है कि जो टीवी अखबार है और जो संसाधन है BJP CONGRESS के पास, उसके सामने लोग टिक पाएंगे?
एक कोऑर्डिनेशन होना चाहिए shambhu जी। आप कितने व्यवस्थित ढंग से जो सामाजिक सरोकार के प्रश्न अपने चैनल के माध्यम से उठा रहे हैं, आपको मैं अभी बता ही रहा था कि सुदूर क्षेत्रों में आपके और इस चैनल के और भी जो चैनल हैं जो सोशल जस्टिस के लोग सुन रहे हैं, तो ऐसी बात नहीं, अवेयरनेस है, जनता चाहती है।
अवेयरनेस आई है लोगों में, घर घर बीपी मंडल साहब के नाम को तो लोग जान गए हैं जो सोशल जस्टिस वाले लोग।
बाबा साहब के नाम को जान गए हैं, फूले, महात्मा फूले को लोग जान गए हैं, कबीर की चर्चा होती है और रैदास की चर्चा होती है। तो ये बात एक नई बात है, नई नए उमंग के साथ लोगों में जागरूकता है। लेकिन नेतृत्व को चाहिए होगा कि हम कैसे अपने आप को एक संगठित रूप से खड़ा करें। क्योंकि ये अगर संगठित रूप से नहीं रहेंगे तो जनता जो है उत्साहित होकर क्या करेगी, कहाँ वोट देगी। और इसके लिए मैं धन्यवाद देता हूँ कि किस तरह से स्टालिन साहब ने इस मुद्दे को समझा है और जिस तरह से वो अपनी बात कह रहे हैं, मैं तो समझता हूँ कि उनको और अधिक अगर सुन रहे होंगे उनके पार्टी के लोग और जो समर्थक हैं, उत्तर भारत में भी उनकी दखल होनी चाहिए, जिससे हमारे नेतृत्व जो है उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान वगैरह में, मध्य प्रदेश में, और मध्य प्रदेश में देखिए किस तरह से पूरी की पूरी बैकवर्ड क्लासेस का अवेयरनेस, एक लाखों लोग इकट्ठा हो रहे हैं और वो चाहे BJP हो CONGRESS, उनको रोक नहीं पाएगी।
ओबीसी महासभा के बैनर तले।
ये अवेयरनेस बढ़ चुका है। तो हम समझते हैं कि 2024 में नीतीश जी की बात सही हो, हम चाहते भी हैं।
अच्छा, ऐसा क्या वजह है सोशल जस्टिस के जो मानने वाले लोग हैं वो BJP से बहुत खफा हैं? वो पहले CONGRESS से खफा थे लेकिन अब BJP से ज़्यादा खफा है, जबकि ओबीसी क्लेम करते हैं प्रधानमंत्री, 27 ओबीसी मंत्री क्लेम करते हैं प्रधानमंत्री, ट्राइबल राष्ट्रपति दिया, दलित राष्ट्रपति दिया, सोशल डे पखवाड़ा मनाते हैं, अशोक की जयंती मनाते हैं, लेकिन BJP से नाराजगी कोई स्पेसिफिक वजह आपको लगती है?
जब कोई ठगता है लोगों को तो क्या प्रतिक्रिया होती है, कितना ठेस लोग को पहुंचता है। आप देखिएगा shambhu जी, जिन जिन को ये आगे करते हैं उनकी तो समझिए कि राजनीति ही नहीं, आर्थिक और हर तरह से उनका राम नाम सत्य हो जाता है। खुद को ओबीसी कहे, ओबीसी की क्या दुर्दशा हुई। राष्ट्रपति बनाए दलित तो एससी एक्ट को ही समाप्त करने चले गए। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी जो है लोगों में एक सिर्फ एक सिंबलिज्म की राजनीति की है। जब ओबीसी प्रधानमंत्री स्वयं को बोले तो ओबीसी का खटिया खड़ा हो गया। जब दलित राष्ट्रपति हुए तो दलित लोगों के प्रति जो भाव इनका देख सकते हैं कि एससी एक्ट को ही समाप्त करने चले। आप कहाँ नहीं सुन रहे थे कि मोछ रखने पर, घोड़े चढ़ने पर दलितों की क्या दुर्दशा हो रही थी भारतीय जनता पार्टी शासित प्रदेशों में। उसके बाद अब जब बनाए हैं जो आदिवासी राष्ट्रपति, तो सबसे पहले आप बेचारे सोरेन साहब इनके निशाने पर हैं। तो ये जो है ये सिर्फ सिंबोलिज्म करते हैं। इनके यहाँ जो लोग हैं, चाहे वो पिछड़े समाज से हों, दलित समाज से हो, आदिवासी हों, उनको कोई पहचान नहीं है, कोई उनको मुंह में आवाज़ नहीं है। और ये जो ठगे जाने का एहसास जो है ये लोगों में अब आ गया है। और जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं जान रहे हैं कि हम ठगे जा रहे हैं। और shambhu जी, मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिर्फ एक इसको सामाजिक समीकरण के हिसाब से न देखें, वर्गों के हिसाब से भी देखें। मैं विश्वविद्यालय में पढ़ाता हूँ, एक भी छात्र आपको नहीं मिलेगा जो इनकी तारीफ करता है।
हम्म।
मैं दो चार बार तीस हज़ारी कोर्ट और कई कोर्ट गया हूँ, वकीलों से बात हो रही थी जो आमतौर से भारतीय जनता पार्टी के समर्थक होते हैं, वो बोल रहे थे कि हमारे यहाँ जो आते हैं एक आदमी नहीं भारतीय जनता पार्टी की तारीफ कर रहा है, वो जीतते कैसे हैं। जो व्यापारी वर्ग है, जीएसटी को लेकर जो उनकी दुर्दशा हो रही है, उनसे आप बात करें जाकर, उसके बाद जो प्रोफेसर्स हैं उनको अभी जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में अपॉइंटमेंट चल रहा है उसमें किस तरह से रोस्टर की अवहेलना हो रही है, किस तरह से दस-दस साल पढ़ाने वाले लोगों को निकाला जा रहा है। तो ऐसी स्थिति है, भारतीय जनता पार्टी की सच्चाई लोगों के सामने आ चुकी है। और इस तरह से आप, एक अंग्रेजी में कहावत है, you can fool one person many times and many person one time. एक आदमी को कई बार मूर्ख बना सकते हैं और कई आदमियों को एक बार मूर्ख बना सकते हैं, लेकिन सब लोगों को हमेशा मूर्ख नहीं बना सकते हैं। ये जो प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी है, ये चाह रही है कि हम बार बार काट के जो है उसको हांडी को चढ़ाएं, और वो होने वाला है नहीं, लोग सजग हो गए हैं।
हाँ जी। एक आखिरी सवाल कि जो आप दक्षिण भारत के दौरा से आए हैं और जो सोशल जस्टिस के प्रति लोगों में लग रही कुछ खास चीज़ और देश को बताना चाहिए कि कैसे पूरा बहुजन समाज एकजुट हो रहा है और एक धागे में बंध रहा है।
आइकन्स का बहुत महत्व है। मैं जो गया था और जिस वजह से मुझे निमंत्रण मिला, बीपी मंडल के प्रतिमा का के लिए था, तो मैं देख रहा हूं कि बैकवर्ड क्लासेस के आइकन के रूप में बीपी मंडल एक्सेप्टेबल है। जिस तरह से संपूर्ण बहुजन समाज के लिए बाबा साहब भीमराव अंबेडकर आज एक आइकन है, जिस तरह से जो पिछड़े वर्ग के सजग लोग हैं उनके लिए महात्मा फूले एक बड़े आइकन, इस तरह का जो एहसास है, इमोशन है, ये दक्षिण भारत में बहुत अधिक है। वो आप उनके आइकन्स की किसी तरह अवहेलना या किसी तरह का अपमान नहीं कर सकते, और इसी वजह से उनमें एकजुटता है, और इस एकजुटता के कारण राजनीतिक दलों को मजबूरी में इन वर्गों के भलाई के लिए काम करना पड़ रहा है, भले वो उस समाज से नहीं जाते हो। आप जानते हैं कि तमिलनाडु में जो जयललिता थी वो उस समाज से नहीं थी, लेकिन अपने समय में उन्होंने आरक्षण को कितना मजबूत किया, उसको चैलेंज नहीं किया जा सके। नौवीं सूची में डालने में उनके अहम जो 69% किया उसको नौवीं सूची में डालने में उनकी अहम भूमिका थी।
69% कर दिया।
तो ये बात मैं समझता हूँ हमारे जो आपके चैनल को तो मैं जानता हूँ कि हमारे नेता भी देखते हैं, और उनसे मैं अपील कर रहा हूँ आपके माध्यम से कि वो जनता के एहसास को समझें, इमोशंस को समझें और सोशल जस्टिस को एक प्लैंक बनाए। ए टू जेड की राजनीति और परशुराम जयंती मनाने की का समय जो है वो लद रहा है, उससे काम नहीं चलेगा।
तो ये थे सूरज मंडल साहब। मैं फिर कह रहा हूँ कि जैसे जैसे S C S T O B C minority शोषित वंचित समाज के लोग पढ़ते लिखते जाएंगे, उनके अधिकारों की चर्चा और तेज होगी। अभी तो उनकी पहली नस्ल स्कूल कॉलेज जाना शुरू हुआ है।
अभी ये लड़ाई लंबी चलेगी, लेकिन ये लड़ाई की खासियत है कि ये वर्चस्ववाद के खिलाफ समानता की लड़ाई है। ये लड़ाई जातिवाद के खिलाफ है, ब्राह्मणवाद के खिलाफ है, मनुवाद के खिलाफ है, शोषण के खिलाफ है और ये लड़ाई देश को मजबूत बनाने की और संविधान को और मजबूत बनाने की। और इसी कड़ी में फूले, पेरियार, अंबेडकर हो, जगदेव बाबू हो या बीपी मंडल साहब हो, वो लोग हैं जिन्होंने सेक्रीफाइस करके इस ज़मीन को तैयार किया और उनके जो नस्लें हैं अब वो उनको देश भर में याद कर रही है। उसी कड़ी में डॉक्टर सूरज मंडल गुंटूर जाते हैं, जहां बीपी मंडल साहब की बड़ी आदमकद मूर्ति लगने जा रही है। पूरी बातचीत पर आपकी क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। कैमरा ASHISH के साथ shambhu kumar singh, national Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।